अगर आपको डायबिटीज़ है, अगर आपका पेट बढ़ा हुआ है, आपका वज़न कम नहीं हो रहा, आपकी DiabetesControl नहीं हो रही, या आपको किडनी रिलेटेड प्रॉब्लम है, तो ये आज का वीडियो आपके लिए है। Hello everyone, this is kashif ali, आप देख रहे हैं अपना favourite YouTube channel Seeken with kashif ali. आज के दिन हम बात करने लगे हैं Glycemic Index और GlycemicLoad के हवाले से। तो आज लेक्चर के हम देखेंगे किस तरह से Glycemic Index और GlycemicLoad आपकी बॉडी के लिए नुकसानदेह होते हैं। दोस्तों, Glycemic Index और GlycemicLoad आपकी खाने पीने की अशिया से रिलेटेड एक मेडिकल टर्म हुआ करती है। जब भी आप Carbohydrates खाते हैं तो आपकी बॉडी के अंदर उनका Glycemic Index और GlycemicLoad पर डिपेंड करता है कि वो कितना ज़्यादा आपकी बॉडी के अंदर glucose प्रोड्यूस करते हैं। एनी how, अगर आपको ये जानना है कि किस तरह से आपकी ग़िज़ा को कितने हिस्सों में तकसीम किया गया है और किस तरह से Carbohydrates आपकी बॉडी के अंदर glucose में कन्वर्ट होते हैं और आपकी बॉडी के अंदर जज़ब होते हैं, तो इसके लिए अलग वीडियो मेरे चैनल पर दिया हुआ है। इसका लिंक मैंने आई बटन के अंदर दिया हुआ है। इसके अलावा मैंने इसका लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर भी डाला हुआ है। You can check it out if you are very interesting. तो अपना टाइम ज़ाया किए बगैर वीडियो की तरफ चलते हैं। So let's have start.
तो आइए नंबर वन पर हम बात करते हैं Carbohydrates के हवाले से। तो Carbohydrate को बेसिकली दो कैटेगरीज के अंदर डिवाइड किया जाता है। नंबर वन पर है सिंपल Carbohydrate. सिंपल Carbohydrate अपने जायके के एतबार से मीठे हुआ करते हैं, स्वीट इन टेस्ट हुआ करते हैं। उसी तरह नंबर टू पर हमारे पास है कम्प्लेक्स Carbohydrate. तो जो कम्प्लेक्स Carbohydrate होते हैं ये अपने जायके के एतबार से फीके हुआ करते हैं, मतलब इनका कोई स्वीट टेस्ट नहीं हुआ करता। जितने भी Carbohydrate हम खाते हैं ये तमाम के तमाम Carbohydrate हमारे बॉडी में डाइजेस्ट होने के बाद glucose प्रोड्यूस करते हैं और यही glucose आपके बॉडी के अंदर खून में शामिल हो जाता है। तो इस तरह के Carbohydrate जिनका Glycemic Index बहुत ज़्यादा होता है वो हमारी बॉडी के अंदर बहुत ही ज़्यादा और बहुत जल्दी glucose प्रोड्यूस करते हैं। तो आइए देखते हैं Glycemic Index क्या है। Glycemic Index को हम डिफाइन करते हैं कि कोई भी Carbohydrate खाने के बाद विद इन अ टू आवर्स, दो घंटों के अंदर हमारी बॉडी के अंदर कितना glucose प्रोड्यूस करता है, ये उस Carbohydrate का Glycemic Index कहलाता है। Glycemic Index के एतबार से Carbohydrate को तीन कैटेगरी के अंदर डिवाइड किया गया है। नंबर वन पर हमारे पास है लो Glycemic Index, नंबर टू पर हमारे पास है मॉडरेट Glycemic Index और नंबर थ्री पर हमारे पास है हाई Glycemic Index. अगर हम देखते हैं किस तरह से Carbohydrate का Glycemic Index मालूम किया जाता है तो उसका तरीकाकार ये है, किसी एक ग्रुप के मेंबर्स को 50 ग्राम Carbohydrate मतलब रोटी, चावल या फ्रूट्स दिए जाया करते हैं और दूसरे ग्रुप के लोगों को एक रेफरेंस Carbohydrate मतलब glucose दिया जाता है, क्योंकि glucose का Carbohydrate उतना होता है जितना आप वज़न में लेते हैं। अगर आप 50 ग्राम glucose देते हैं तो इसका Glycemic Index भी 50 ही हुआ करता है। इसके बाद दोनों ग्रुप के लोगों का glucose लेवल मेजर किया जाता है, ब्लड glucose लेवल। उसके बाद इस बात का तयन किया जा करता है कि किस खुराक का जो Glycemic Index है वो कितना निकलता है।
आइए अगर हम बात करते हैं रोज़मर्रा के खाए जाने वाले अशिया के हवाले से, तो होल ग्रेन रोटी जिसका आटा हम खुद पिसवाते हैं, इसका Glycemic Index 62 है। और इसी तरह white ब्रेड का Glycemic Index 75 है और ब्राउन ब्रेड का Glycemic Index भी तकरीबन बराबर ही है, यानी कि 74 है। तो सबसे पहले बात करते हैं LowGlycemicIndex वाले फूड्स की। तो इसमें एप्पल सबसे पहले आते हैं, इसका Glycemic Index 36 है। बनाना का Glycemic Index 51 है। कैरेट्स यानी कि गाजर का Glycemic Index 39 है। चॉकलेट जो कि बच्चे, बूढ़े और तमाम लोग पसंद क्या करते हैं और खाते भी हैं, इसका Glycemic Index 40 है। इस तरह डेट्स खजूर का Glycemic Index 42 है। बच्चों की मनपसंद चीज़ आइसक्रीम का Glycemic Index 51 है। मैंगो का Glycemic Index 51 है। इस तरह मिल्क का Glycemic Index भी 39 है। इसके बाद अगर बात करते हैं मॉडरेट Glycemic Index की, तो इसमें उबले हुए चावल 68 है, चिप्स का Glycemic Index 63 है और पॉपकॉर्न का Glycemic Index 65 है। और इस तरह कोल्ड ड्रिंक का Glycemic Index 59 है। स्वीट पोटैटो मतलब शकरकंदी का Glycemic Index 63 है। और जो आटे के बने हुए बिस्किट है जिसको हम व्हीट फ्लोर बिस्किट का नाम देते हैं, इसका Glycemic Index भी 69 हुआ करता है। लास्ट में हम बात करते हैं हाई Glycemic Index के हवाले से, तो white ब्रेड का Glycemic Index 75 है। वाटरमेलन का Glycemic Index बहुत हाई होता है 76। पोटैटो आलू का Glycemic Index 76 होता है। और जितने भी सीरियल्स आप इस्तेमाल करते हैं इनका Glycemic Index बहुत ज़्यादा होता है 81। इसी तरह जो राइस मिल्क मतलब खीर जो बना के खाते हैं इसका Glycemic Index भी 86 है। और इसी तरह से जो उबले हुए चावल है इनका Glycemic Index भी 73 हुआ करता है white राइस का। अगर आप एक डायबिटिक पेशेंट है तो आपको लाजमन इन तमाम चीज़ों से अवॉइड करना चाहिए जिनका Glycemic Index बहुत ज़्यादा हाई है। इसके अलावा और भी बहुत सारी डिस्क्रिप्शन के अंदर मैंने लिस्ट दी हुई है जिनके अंदर ये बताया गया है किन किन चीज़ों का Glycemic Index हाई है। आप उनको चेक आउट करके देख सकते हैं कौन सी चीज़ें आपको बहुत ही कम मिकदार में लेनी चाहिए अगर आप अपना वज़न कम करना चाह रहे हैं या आप डायबिटिक पेशेंट हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं GlycemicLoad के हवाले से, तो GlycemicLoad क्या होता है? GlycemicLoad से मुराद है किसी भी ग़िज़ा के अंदर कितनी मिकदार के अंदर glucose पाया जाया करता है। तो GlycemicLoad को किस तरह से हम डिफाइन करते हैं, इसकी डेफि-, इसकी डेफिनेशन है कि GlycemicLoad मल्टीपल हुआ करता है Glycemic Index और इसी तरह amount of carbohydrate per weight in food कि किसी भी दी गई ग़िज़ा के अंदर जो Carbohydrates हैं उनकी कितनी मिकदार है। आपको पता है कि जो भी ग़िज़ा हम खाते हैं ये सिर्फ कार्बोहाइड्रेट या सिर्फ प्रोटीन या सिर्फ फैट नहीं होती, ये मुख्तलिफ़ किस्म की जो न्यूट्रिएंट्स हैं उसका मजमूआ हुआ करता है। तो इस तरह से हमने ये चेक करना होता है किसी भी ग़िज़ा के अंदर कार्बोहाइड्रेट की मिकदार वज़न के लिहाज से कितनी है, उसको आप अगर Glycemic Index के साथ मल्टीप्लाई करते हैं और डिवाइड करते हैं हंड्रेड के साथ, तो ये आप GlycemicLoad निकाल सकते हैं उस खुराक का। फॉर एग्जांपल अगर हम रोटी का GlycemicLoad निकालना चाहें तो रोटी का Glycemic Index होता है इक्यावन। इसी तरह 100 ग्राम रोटी के अंदर 18 ग्राम Carbohydrates होते हैं। हम इन दोनों को मल्टीप्लाई करके डिवाइड करते हैं हंड्रेड के ऊपर, तो रोटी का Glycemic Index 9.36 आता है, जो कि तकरीबन सेफ Glycemic Index है, लो Glycemic Index है। ये तकरीबन लो GlycemicLoad वाली फूड के अंदर आया करती है। अगर हम बात करते हैं GlycemicLoad की कैटेगरी के हवाले से, तो GlycemicLoad को तीन कैटेगरी के अंदर डिवाइड किया जाता है। लो GlycemicLoad अगर इसकी वैल्यू ज़ीरो से लेकर दस हो, मीडियम GlycemicLoad अगर इसकी वैल्यू दस से लेकर उन्नीस तक हो, और लास्ट में है हाई GlycemicLoad अगर इसकी वैल्यू बीस या इससे अबव हो। बात करते हैं लो Glycemic Index फूड के हवाले से, तो एप्पल का GlycemicLoad जो है वो सिक्स है, मिल्क का GlycemicLoad फोर है, वाटरमेलन का GlycemicLoad एट है, और इस तरह से पीनट मूंगफली का GlycemicLoad बहुत कम है, वन है, और रोटी जो खाते हैं इसका GlycemicLoad जो है वो टेन है। आप ये चीज़ देखकर बहुत ज़्यादा अमेज़ हुए होंगे कि वाटरमेलन का जो Glycemic Index है वो बहुत ज़्यादा हाई है, मतलब ये बड़ी जल्दी आपके ब्लड के अंदर glucose के लेवल को इंक्रीज़ करता है, लेकिन इसके अंदर पानी की ज़्यादा मिकदार होने की बिहाफ पर इसका GlycemicLoad जो है वो कम है, मतलब ओवरऑल इसके अंदर glucose की मिकदार बाकी चीज़ों की निस्बत कम हुआ करती है। आगे बढ़ते हुए हम बात करते हैं मॉडरेट GlycemicLoads वाली फूड के बारे में। तो बनाना यानी कि केले का GlycemicLoad थर्टीन है, नूडल्स का GlycemicLoad फोर्टीन है और white ब्रेड का GlycemicLoad टेन है। हनी यानी कि शहद का GlycemicLoad भी टेन होता है और राइस केक के अंदर जो उबले हुए चावल का बनाया हुआ केक मिलते हैं, ये पाकिस्तान के अंदर बहुत कम मिलते हैं, इसका Glycemic Index जो है वो मॉडरेट होता है सेवनटीन। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं हाई GlycemicLoad फूड्स के हवाले से, तो पोटैटो आलू का GlycemicLoad बहुत ज़्यादा होता है ट्वेंटी फाइव। इस तरह सीरियल्स का जो Glycemic Index ट्वेंटी है, पैन केक का Glycemic Index थर्टी नाइन हुआ करता है, डेट्स यानी कि खजूर का Glycemic Index ट्वेंटी फाइव होता है, white राइस उबले हुए white चावल का Glycemic Index थर्टी फाइव है। इस तरह स्पेक्टीज़ जो आप बनाते हैं इसका Glycemic Index भी ट्वेंटी टू हुआ करता है। यहाँ पर आपने एक चीज़ नोट की होगी कि जो white राइस है इसका GlycemicLoad भी ज़्यादा है, उसका Glycemic Index भी ज़्यादा हुआ करता है। तो जब भी आप अपना DiabetesControl करना चाह रहे हो या अपना वेट लूज़ करना चाह रहे हो तो काइंडली आप white राइस यानी कि चावल वगैरह से अवॉइड करें। सो ये था हमारा आज का टॉपिक Glycemic Index और GlycemicLoad के हवाले से। कमेंट में लाजमी बताइएगा कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी। अगर आपको वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो दोस्तों के साथ शेयर करें, वीडियो को लाइक करें, और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को लाजमन सब्सक्राइब करें ताकि आपकी हेल्थ जर्नी हमारे साथ चलती रहे। तो वीडियो में अब तक इतना ही, नेक्स्ट मिलेंगे अगली वीडियो के साथ नए टॉपिक के साथ। अल्लाह हाफिज़।